जय हिंद दोस्तों तो आज हम देखेंगे सेट नंबर ट्वेंटी को अपने 5000 प्लस MCQ MARATHON SERIES को। तो दोस्तों लेक्चर की pdf के लिए आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। किसी ने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल। तो यहाँ पर क्या कि आज भी हम अपने दस क्वेश्चंस को देखेंगे। तो जो हमारे आज के क्वेश्चन है ना, वो 191 से 200 के बीच में रहने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहला क्वेश्चन हम अपना अटेम्प्ट करते हैं। तो वीडियो को पॉज करके आप क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर कह रहा है कि with reference to the budgetary process in India appropriation bill refers to. तो दोस्तों मैंने आपको इससे पहले बताया था एक सौ आर्टिकल 110, 111 और आर्टिकल 112 में। जैसे आर्टिकल 110 हमको मनी बिल के बारे में बताता है। अब आर्टिकल 111 क्या है कि हमको एसेंट यानी कि प्रेसिडेंट जो है बिल को असाइन करेंगे, और आर्टिकल जो 112 है वो हमारी एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट यानी कि बजट के बारे में बताता है। तो यहाँ पर आप ऐसे समझो जो हमारा कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया है, तो इसमें से क्या है कि अगर सरकार को जब भी पैसा निकालना होता है तो यहाँ पर क्या है कि पार्लियामेंट के अंदर में एक अप्रोप्रिएशन बिल को पास करना होता है। जब तक ये बिल पास नहीं होगा तो यहाँ पर क्या है कि सरकार कोई भी पैसा यानी कि कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में से निकाल नहीं सकती है। तो यहाँ पर ये कह रहा है कि with reference to the budgetary process in India appropriation bill refers to. तो यहाँ पर ये अप्रोप्रिएशन बिल के बारे में जानना चाह रहा है, सिंपल सा ही है। तो अब इसके चार स्टेटमेंट को पढ़ेंगे। कह रहा है authorisation of the withdrawal from the consolidated fund of India. तो दोस्तों पहली स्टेटमेंट ही हमारी ठीक हो जाएगी। बाकी की तीन स्टेटमेंट को पढ़ते कह रहा है taxation proposals of the government गलत हो जाएगी, demands for grants by ministries ये भी गलत हो जाएगी, provision to make any grant in advance for a part of the financial year, तो दोस्तों ये भी हमारी गलत हो जाएगी। सेकंड क्वेश्चन को देखते हैं, कह रहा है with reference to the powers of the president consider the following statement. तो दोस्तों ये प्रेसिडेंट की पावर के बारे में बोल रहा है। तो यहाँ पर कह रहा है पहली statement, his prior assent is required to introduce constitutional amendment bill and money bill. तो दोस्तों यहाँ पर कहेगी हमारी स्टेटमेंट हो जाएगी गलत। अगर मनी बिल के बारे में बात करता तो यानी कि प्रेसिडेंट की अप्रूवल की जरूरत होती है, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में क्या है कि हमको इनकी अप्रूवल की जरूरत नहीं होती, तो हमारी स्टेटमेंट हो जाएगी गलत। अब सेकंड कह रहा है he can nominate two members to the Rajya Sabha from Anglo Indian community. तो दोस्तों ये वाली स्टेटमेंट भी गलत हो जाएगी। आपको पता होगा कि प्रेसिडेंट जो है पहले बारह मेंबर्स को अपॉइंट करते थे राज्यसभा में और दो मेंबर्स को अपॉइंट करते थे लोकसभा में, लेकिन ये जो दो मेंबर्स अपॉइंट करे जाते थे एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के, ये one hundred fourth constitutional amendment act यानी कि दो हज़ार उन्नीस में क्या करा, ये जो दो एंग्लो इंडियंस का अपॉइंटमेंट करा जाता था इसको क्या है रद्द कर दिया गया है। तो अब क्या है कि हमारी जो है दोनों स्टेटमेंट हो जाएगी गलत, यानी कि हमारा आंसर हो जाएगा D, neither one nor two. अब यहाँ पर थर्ड क्वेश्चन को देखते हैं, कह रहा है कि which among the following parliamentary privileges are mentioned in the constitution. तो दोस्तों ये पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस के बारे में बोल रहा है। तो आपको पता होगा कि जो हमारे पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस है वो एक एमपी को भी मिलती है और एक एमएलए को भी मिलती है। तो जो हमारा आर्टिकल 105 है वो एमपी के बारे में बताता है, यानी कि प्रिविलेजेस मिलती है। और जो हमारा आर्टिकल 194 है ये हमको एमएलए की प्रिविलेजेस के बारे में बताता है। तो आप इसको ऐसे याद करना, यहाँ पर आ रहा है पाँच, तो यहाँ पर क्या है कि जैसे आ, आपको पता लग गया होगा कि जो हमारा ये यहाँ पर तो नौ है, तो एक और चार को जब आप ऐड करोगे तो यहाँ पर आ जाएगा पाँच। तो यहाँ पर इससे कंपेयर कर लेना, यहाँ पर भी पाँच है और इन दोनों को ऐड करोगे तो तब भी हमारी जो संख्या है वो पाँच आनी चाहिए। तो आर्टिकल 105 और आर्टिकल 194 प्रिविलेजेस को बताता है। तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में क्या है कि दो प्रिविलेजेस एक तरीके से दी गई है। तो यहाँ पर क्या है कि जो भी हमारा एमपी है उसको पूरी की पूरी छूट दी गई है कि वो हमारी पार्लियामेंट के अंदर में क्या है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच, यानी कि वो कुछ भी बोल सकता है और यहाँ पर क्या है कि वो वोटिंग भी दे सकता है और उसके ऊपर क्या है कोई भी इंक्वायरी वगैरह नहीं हो सकती। तो ये क्या है कि ये कुछ इसको इम्यूनिटी प्रोवाइड करी गई है। अब यहाँ पर दूसरी यहाँ पर ये दिया जाता है इसको कि जो भी पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग्स है यहाँ पर क्या है कि उसका वो पब्लिकेशन कर सकता है। तो यहाँ पर क्या है कि दो हमको पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस देखने को मिलती है। अब यहाँ पर ऑप्शंस को पढ़ते हैं, कह रहा है freedom of speech in parliament, तो दोस्तों ठीक हो जाएगी स्टेटमेंट। सेकंड कह रहा है right of publication of parliamentary proceedings, तो ये भी ठीक हो जाएगी। थर्ड कह रहा है right to punish for contempt of house, तो दोस्तों ये वाली स्टेटमेंट हो जाएगी गलत, क्योंकि हमारे आर्टिकल 105 में साफ साफ ये दो प्रावधान जो दे रखे हैं। तो हमारा जो आंसर होगा वो होगा वन एंड टू ओनली। अब फोर्थ क्वेश्चन को देखते हैं, कह रहा है with respect to inter state council consider the following statement. तो दोस्तों मैंने आपको बताया था कि जो हमारे इंडिया में इंटर स्टेट काउंसिल है तो ये क्या है कि जो हमारी एससी यानी कि सरकारिया कमीशन है, इसकी इसने रिकमेंडेशन से दी थी कि इंडिया के अंदर में इंटर स्टेट काउंसिल होनी चाहिए। तो देखो अब आप याद कैसे करोगे, तो आपको पता है कि हमारे इंडिया के अंदर में टोटल 25 पार्ट है। अब इस 25 पार्ट में से ये इंटर स्टेट काउंसिल किस पार्ट के अंदर में आती होगी, तो देखो यहाँ पर क्या है कि इंटर स्टेट की बात करी जा रही है। तो अब यहाँ पर क्या है कि जो हमारा पार्ट नंबर 11 है, तो जो पार्ट नंबर 11 है वो एक तरीके से रिलेशनशिप बताता है सेंट्रल और स्टेट की। तो यहाँ पर क्या है कि जो हमारा सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट है, इन दोनों की रिलेशनशिप के बारे में बताता है। तो यानी कि जो हमारे रिलेशन है, तो आप याद रखना किसी की अगर रिलेशनशिप है तो यहाँ पर सपोज करो कि सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट की रिलेशनशिप है, आगे चल करके क्या है कि ये दोनों शादी करने वाले हैं, मैरिज करने जा रहे हैं। तो अब क्या है कि हमको कन्यादान देना, तो हमको कन्यादान देना है ग्यारह रुपये का। तो यहाँ पर क्या है कि टोटल पच्चीस पार्ट्स हैं, तो इस पच्चीस पार्ट्स में से हम ग्यारह वाले यानी कि ग्यारह रुपए देंगे कन्यादान के रूप में। तो ऐसे याद कर लेना, जब इन दोनों का रिलेशन है, रिलेशन से मैरिज होगी, मैरिज से हम ग्यारह रुपए देंगे, ग्यारह का मतलब हो जाएगा पार्ट इलेवन में हमको रिलेशन देखने को मिलता है सेंटर और स्टेट का। और जो हमारे इसके अंदर में आर्टिकल आते हैं वो आर्टिकल 245 से लेकर के 263 के बीच में आते हैं पार्ट 11 के अंदर में। अब यहाँ पर क्या कि इसके अंदर भी ना हमको दो चैप्टर देखने को मिलता है, एक आता है हमको लेजिस्लेटिव एडमिनिस्ट्रेशन और एक तरीके से आता है लेजिस्लेटिव रिलेशन और दूसरा आता है एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशन। तो दोस्तों याद रखना 245 से दो और जो आर्टिकल 263 है, ये हमको बताता है कि इंडिया के अंदर में एक इंटर स्टेट काउंसिल होगी। तो यहाँ पर क्या कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया बनाएंगे जब जरूरत पड़ेगी। तो ये हमने बेसिक को देखा। अब यहाँ पर क्या रहा है, अब दोबारा से क्वेश्चंस को पढ़ेंगे। कह रहा है with respect to inter state council consider the following statement. Article 263 contemplates the establishment of an inter, inter-state council to effect coordination among the states and between center and states. तो दोस्तों ये वाली स्टेटमेंट बिल्कुल एकदम ठीक हो जाएगी, क्योंकि ये साफ-साफ कह रहा है कि आर्टिकल 263 हमको बता रहा है कि हम इस्टेब्लिशमेंट करेंगे इंटर स्टेट काउंसिल ताकि हमको इफेक्टिव कोऑर्डिनेशन देखने को मिले between centre and the state. Second कह रहा है the decisions and recommendations of the inter state councils are only advisory in nature. तो ये वाली स्टेटमेंट भी जो है हमारी ठीक हो जाएगी। तो यहाँ पर क्या कि हमारी दोनों स्टेटमेंट हो जाएगी ठीक, तो हमारा आंसर होगा बोथ 1 एंड 2। अब यहाँ पर फिफ्थ क्वेश्चन को करेंगे। कह रहा है which of the following statement is या are correct with regard to discussions in the parliament. तो यहाँ पर डिस्कशन की बात करी जा रही है। तो यहाँ पर पहला कह रहा है कि during the zero hour the members are free to raise any matter that they think is important. तो दोस्तों आपको पता होगा कि जो हमारी एक तरीके से ये क्या है कि पार्लियामेंट है, 11 बजे हमारा सेशन चालू होता है, तो 11 से लेकर के 12 बजे एक क्वेश्चन आवर हम इसको बोलते हैं, क्वेश्चन आवर। और 12 बजे के बाद में क्या है कि जो हमारी टिल इवनिंग तक यहाँ पर जब चलता है हम उसको कहते हैं, अ, जीरो आवर। तो ऐसे याद रखना 12 बज जाते हैं तो 12 को हम क्या है कि डबल जीरो करके कहते हैं, तो ऐसे याद रखना इसको जीरो आवर कहते हैं। तो अब यहाँ पर क्या है कि क्वेश्चन आवर्स में ना जैसे नाम से पता लगता है तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे स्टेड क्वेश्चन हो गए, अनस्टेड क्वेश्चन हो गए। तो स्टेड क्वेश्चन जब पूछे जाते हैं तो किसी एमपी या फिर एमएलए के द्वारा, तो यहाँ पर जो जवाब देना होता है वो ओरली दिया जाता है। लेकिन अनस्टेड क्वेश्चन में क्या है कि रिटर्न आंसर यानी कि रिटर्न रिप्लाई देना होता है। तो ये हमने बेसिक को देखा। अब यहाँ पर दोबारा से क्वेश्चंस को पढ़ते हैं। तो ये डिस्कशन के बारे में बोल रहा है, कह रहा है during the zero hour the members are free to raise any matter that they think is important. तो दोस्तों जीरो आवर की बात कर रहा है, यानी कि इस वाले आवर में क्या है कि कोई भी एमपी एमएलए कुछ भी जो इंपॉर्टेंट होता है वो पूछ सकता है। तो पहली स्टेटमेंट हो जाएगी ठीक। सेकंड कह रहा है ड्यूरिंग द क्वेश्चन आवर यानी कि 11 से 12 बजे के बीच में, अ, ministers are bound to give oral answer to all the type of question. तो यहाँ पर कह रहा है कि सारे के सारे आंसर जो है ओरल देने होंगे जितने भी टाइप के क्वेश्चन है। तो दोस्तों ये स्टेटमेंट हो जाएगी गलत। जब स्टेड क्वेश्चन पूछा जाएगा तो ओरली आंसर देना होगा, अनस्टेड क्वेश्चन पूछा जाएगा तो रिटर्न में आंसर देना होगा। तो हमारी जो स्टेटमेंट है वो खाली पहली स्टेटमेंट जो है वो ठीक होगी। अब यहाँ पर अपना यानी कि आज का सिक्स्थ क्वेश्चन को देखते हैं। कह रहा है in which of the following state the Deucha Pachami coal mine located. तो दोस्तों ये करंट अफेयर्स का टॉपिक है। अब यहाँ पर ये कह रहा है कि वेस्ट बंगाल, झारखंड, ओडिशा और छत्तीसगढ़। तो यहाँ पर क्या है कि देखो ये जो ड्यूचा पन, ये हमारी पचामी कोल माइन है ना, ये हमारी वेस्ट बंगाल के अंदर में लोकेटेड, लोकेटेड है। तो यहाँ पर क्या है कि हमारा बंगाल का मैप हो जाएगा, इसके इस तरफ क्या है कि हमको ये माइन देखने को मिलती है। तो ये क्या है कि एशिया की सबसे largest coal mine block, coal ब्लॉक यानी कि लार्जेस्ट कोल ब्लॉक देखने को मिलता है। और अगर वर्ल्ड के बारे में बात करें तो वर्ल्ड में क्या है कि ये सेकंड नंबर पर लार्जेस्ट कोल ब्लॉक्स हमको यहाँ पर देखने को मिलता है। तो ये इंपॉर्टेंट है हमारे कोल इंडस्ट्री के लिए, तो याद रखना इसका जो आंसर है वो वेस्ट बंगाल है। सेवंथ क्वेश्चन को देखते हैं। कह रहा है consider the following statement regarding council of minister. तो दोस्तों मैंने आपको पहली बार कई बार बता रखा है कि जो आर्टिकल 74 है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के बारे में हमको बताता है। अब हमने फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट करा था 1976 में, तो यहाँ पर हमने बताया था कि जो पीएम है वो इसको हेड करेंगे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को, और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया क्या है वो इनकी एड एंड एडवाइस पर काम करेंगे। तो ये सारा हमने बेसिक देखा था। और जो हमारा फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट हुआ था 1978 में, तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया क्या है कि इनकी एक एडवाइस को रिकंसिडरेशन के लिए वापस दे सकते हैं, और उसके बाद में जब सेकंड टाइम्स में कुछ भी आएगी चीज़ तो उनको क्या है कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को एक्ट करना होगा। तो ये हमने देखा था। अब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के बारे में और बात करते हैं। तो अब यहाँ पर आप ऐसे याद रखना, नाइन्टी फर्स्ट काउंसिल यानी कि ninety first constitutional amendment act करा गया था 2003 में। तो इसमें क्या बताया गया था कि जो हमारी टोटल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है, इसमें क्या है कि इसकी टोटल स्ट्रेंथ जो है 15% ऑफ दी जो लोकसभा के मेंबर है, टोटल हाउस है, इसकी 15% से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पर ये इस वजह से ये अमेंडमेंट करा गया। अब जैसे क्या होता है कि हमारी पार्लियामेंट के बारे में बात करें या फिर जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली है, तो यहाँ पर क्या है कि जब मेजोरिटी चली जाती है तो छोटी छोटी पार्टियां मिलकर के क्या है कि एमपीओ का सपोर्ट ले लेती ले लेती हैं। तो जब एमपी का सपोर्ट मिल जाता है तो बस यहाँ पर ये क्या करते हैं कि अपनी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में जो दूसरे एमपी का इन्होंने सपोर्ट लिया है उनको क्या है कि मिनिस्टर का पद दे देते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि एक तरीके से हमारी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो है बहुत बड़ी बन गई थी उस टाइम तक। तो इसको रोकने के लिए, इसको काउंटर करने के लिए 15% की लिमिटेशंस यहाँ पर बाउंड कर दी गई थी नाइन्टी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2003 में। तो अब यहाँ पर क्या है कि दोस्तों हमने ये बेसिक को देखा, अब यहाँ पर अपनी स्टेटमेंट को पढ़ेंगे। तो यहाँ पर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के बारे में बता रहा है, कह रहा है कि the strength of the council of minister can not exceed ten percent of total number of members of the Lok Sabha. तो दोस्तों स्टेटमेंट हो जाएगी गलत, क्योंकि हमारा सही आंसर होगा 15%। सेकंड कह रहा है council of minister is collectively responsible to the parliament. तो दोस्तों ये वाली स्टेटमेंट भी गलत हो जाएगी, क्योंकि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में साफ साफ दे रखा है कि जो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो ओनली सिर्फ और सिर्फ लोकसभा को दे रखी है। तो यहाँ पर क्या है कि पार्लियामेंट के अंदर में हमको तीन चीज़ें देखने को मिलती है, लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। तो यहाँ पर अगर लोकसभा बोलता तब जाके हमारा आंसर ठीक होता। तो हमारा जो आंसर होगा डी होगा, यानी कि नीदर वन नॉट टू, यानी कि दोनों स्टेटमेंट जो है हमारी गलत हो जाएगी। एट्थ क्वेश्चन को देखते हैं, कह रहा है with reference to additive manufacturing technology which of the following statement is या आर करेक्ट. तो दोस्तों ये भी क्या है कि हमारा करंट अफेयर्स का टॉपिक है। तो आप ऐसे समझो, देखो हम आप ऐसे समझो जैसे ये क्या है कि ये हमारी एक स्टील की शाफ्ट हो गई। अब ये स्टील की शाफ्ट हो गई, तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि आप इसको ऐसे समझो कि ये क्या है कि हमारा बोल्ट है, हमको बोल्ट बनाना है। तो यहाँ पर क्या है कि हमारे पास दो मेथड है, एक मेथड है सबट्रैक्टिव मैन्युफैक्चरिंग टेक्नोलॉजी, दूसरी है एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग टेक्नोलॉजी। तो यहाँ पर क्या है कि हमारे पास हो गई मेटल की एक शाफ्ट हो गई। अब यहाँ पर क्या है कि अब हम इसको क्या है कि एक मशीन के अंदर में डाल दे, डाल देंगे। तो जब हम मशीन के अंदर में डाल देंगे तो हमारी क्या है कि ये एक तरीके से ऐसी शेप आ जाएगी। तो यहाँ पर क्या है कि बहुत ज़्यादा स्क्रैप मटेरियल हमको देखने को मिलेगा। यानी कि सपोज करो ये हमने क्या है कि ऐसे ऐसे मशीन के अंदर में डाला, तो जब मशीन के अंदर में डाला तो इसके जो ये साइड वाला पार्ट है ना, यानी कि ये वाला जो पोर्शन है यहाँ पर से इतना, ये वाला जो हिस्सा एक तरीके से क्या है कि जब ये ऐसे इस शेप में आ जाएगा तो यहाँ पर क्या है कि ये जो साइड वाला पोर्शन है ये हो जाएगा वेस्ट। तो इसमें क्या है कि बहुत ज़्यादा वेस्ट देखने को मिलता था, क्योंकि यहाँ पर क्या है कि जो हमारा बचा कुचा पोर्शन है जो हमारे काम का नहीं है ये हो गया वेस्ट हो गया। तो ये क्या है कि हमने सबट्रैक्ट करा, यानी कि पूरे मटेरियल में से हमने इतना हिस्सा सबट्रैक्ट कर दिया, तो हमारी क्या है कि ये एक्चुअल पोजीशन आ गई। अब इसका दूसरा मेथड होता है, दूसरा मेथड ये, ये, ये वाला जो मेथड था ये था सबट्रैक्टिव मेथड, यानी कि सबट्रैक्ट करके बनाया। दूसरा मेथड होता है एडिटिव मेथड, यानी कि हम, हमको ये वाली अगर शेप बनानी है ना तो हम क्या करेंगे, लेयर बाय लेयर इस चीज़ को बनाएंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, थ्री डी प्रिंटिंग यानी कि थ्री डी डिज़ाइन बनाएंगे। तो हमारा क्या है कि कंप्यूटर के अंदर में होता है कैड, यानी कि कंप्यूटर एडिड डिजाइनिंग। तो यहाँ पर क्या है कि पहले हम कंप्यूटर में थ्री डी प्रिंटिंग करेंगे। इस प्रिंटिंग को जब हम कर लेंगे फिर उसके बाद में जैसे हमको ये बोल्ट बनाना है ना, तो हम लेयर बाय लेयर बनाएंगे। तो ये लेयर बाय लेयर बनाएंगे तो हमारा जो वेस्टेज है वो बहुत ज़्यादा कम होगा। तो ये जो टेक्नोलॉजी है इसमें क्या है, इसको बोला जाता है एडिटिव टेक्नोलॉजी। जैसे यहाँ पर क्या कि नाम से पता चल रहा है हम ऐड कर रहे हैं, और ऐड किसको कर रहे हैं, हम लेयर्स को इसमें के अंदर में ऐड कर रहे हैं। तो अब यहाँ पर ये देखो न्यूज़ में इस वजह से आया, हमारे जो इंडिया में क्या है कि माइती है, यानी कि ministry of electronics and information technology, यहाँ पर इन्होंने एक तरीके से अपनी पॉलिसी को निकाला ये एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग को लेकर के। तो यहाँ पर इन्होंने बताया कि जो हमारा इंडिया है ना, इसको ग्लोबल हमको मैन्युफैक्चरिंग, एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग के एरिया में कम से कम पाँच परसेंट का शेयर जो है इंडिया का होना चाहिए दो हज़ार पच्चीस तक। तो यहाँ पर इन्होंने ये शेयर मतलब एक तरीके से टारगेट रखा है, और यहाँ पर इन्होंने बताया कि कम से कम एक बिलियन डॉलर की इवैल्यूएशन होनी चाहिए। अब यहाँ पर पूरी दुनिया में बात करें जो यूएसए है, इसकी क्या है कि छत्तीस परसेंट मार्केट शेयर इसके पास में, यूरोपियन यूनियन के पास में है छब्बीस परसेंट, और जो चाइना है उसके पास में है चौदह परसेंट एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग का। और जो इंडिया है, इंडिया का मार्केट शेयर जो है ग्लोबल मार्केट शेयर की बात करें वो सिर्फ और सिर्फ वन पॉइंट फोर परसेंट है। तो यहाँ पर बात करी जा रही है कि दो हज़ार पच्चीस तक इंडिया कम से कम ग्लोबल मार्केट शेयर का पाँच परसेंट होना चाहिए। तो दोस्तों ये हमने देखा बेसिक। अब यहाँ पर दोबारा से देखते हैं स्टेटमेंट को। तो यहाँ पर कह रहा है कि with reference to additive manufacturing technology which of the following statement is या are correct. India's national strategy for additive manufacturing aims to achieve पच्चीस percent of the global market share in the sector. तो दोस्तों स्टेटमेंट हो जाएगी गलत। इंडिया का टारगेट है पाँच परसेंट, सेकंड कह रहा है China's market share in additive manufacturing is the highest in the world. तो दोस्तों साफ साफ झूठ बोल रहा है, यूएसए का 36% के पास में। थर्ड कह रहा है human tissues and organs can be made through this technology. तो दोस्तों ये वाली स्टेटमेंट हो जाएगी ठीक। देखो यहाँ पर क्या है कि ये हम क्या है कि थ्री डी प्रिंटिंग करते हैं, तो ये जो थ्री डी प्रिंटिंग है ना, जब हम हेल्थ केयर के अंदर में इसको यूज़ करते हैं तो इसको बोला जाता है बायो प्रिंटिंग। जैसे बायो का मतलब क्या होता है, लाइफ, और लाइफ को क्या है कि हम प्रिंट कर रहे हैं तो हमारे क्या है कि जो भी हमारे टिश्यूज़ है या फिर जो ऑर्गन्स है, अब हम क्या है कि इसको भी लेयर बाय लेयर बना सकते हैं। तो ये क्या है कि हमारा जो आंसर होगा वो खाली थर्ड ओनली होगा, यानी कि जो हमारा थर्ड स्टेटमेंट है खाली वो ठीक होगी। अब यहाँ पर नाइन्थ क्वेश्चन को हम अपना देखते हैं, तो एक बार स्क्रीन को साफ कर देता हूँ। तो नाइन्थ क्वेश्चन कह रहा है which of the following statement are correct regarding office of the prime minister. तो दोस्तों हमने क्या है कि प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट को इस वाली सीरीज में बहुत अच्छे से देखा है। तो कह रहा है पहली statement he holds office during the pleasure of the president. तो दोस्तों ये स्टेटमेंट हो जाएगी बिल्कुल ठीक। तो यहाँ पर क्या है कि जो प्राइम मिनिस्टर है जब तक प्रेसिडेंट की प्लेजर रहेगी वो रहेंगे अपने ऑफिस में, लेकिन याद रखना जब तक मेजोरिटी इनके पास में है ये अपनी पार्टी को संभाल सकते हैं, यानी कि एक तरीके से ये पावर में रहेंगे। ऐसा नहीं है कि जब प्रेसिडेंट का मन चाहा तो प्रेसिडेंट यानी कि पीएम को जो है रिमूव कर दिया, तो ये कुछ नहीं है, क्योंकि यहाँ पर क्या है कि जो पीएम का टेन्योर जो है फिक्स नहीं है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में, इसलिए बोला जाता है कि प्लेजर ऑफ द प्रेसिडेंट पर ये होल्ड यानी कि ड्यूरिंग तक रहता है। सेकंड बोला है resignation of prime minister automatically dissolves the council of minister. तो दोस्तों ये वाली स्टेटमेंट भी हमारी ठीक हो जाएगी। तो जो हमारा आंसर होगा यानी कि दोनों स्टेटमेंट हमारी ठीक है, तो हमारा आंसर होगा सी, यानी कि बोथ वन एंड टू जो है ठीक होंगे। अब यहाँ पर आज का लास्ट का यानी कि दो सौ यानी कि आज का टेंथ क्वेश्चन को देखेंगे। कह रहा है which of the following is are the exclusive powers of Lok Sabha. तो यहाँ पर बात करी जा रही है कि सबसे पहले जो पावर है यानी कि किसी चीज़ पर अगर निर्णय लिया जाएगा, सपोज करो लोकसभा और राज्यसभा में से, तो एक्सक्लूसिव का मतलब होता है सबसे पहले तो लोकसभा के पास में वो जाया जाएगा। तो लोकसभा के पास में जैसे हम जानते हैं कि जैसे मनी बिल हो गया, तो मनी बिल में क्या होता है कि खाली लोकसभा के पास में ही पावर है इसको पास करने की। अब यहाँ पर क्या है कि अगर राज्यसभा के पास में ये भेजते भी हैं मनी बिल को, तो यहाँ पर खाली डिस्कशन हो सकता है। अब उनकी कोई भी अगर एक तरीके से रिकमेंडेशन आएगी तो यहाँ पर क्या है कि लोकसभा के पास में पूरी की पूरी पावर है कि वो उसको एक्सेप्ट करे या ना करे। तो ऐसे केसेस में क्या होता है, लोकसभा के पास में ज़्यादा पावर है। तो यहाँ पर पहली कह रहा vote of demand for grants, तो दोस्तों ये वाली स्टेटमेंट भी ठीक हो जाएगी। तो यहाँ पर क्या है कि वोट, जब भी वोटिंग होती है कि हमको ग्रांट देना यानी कि पैसों से रिलेटेड है, तो लोकसभा के पास में ही यहाँ पर हमको पावर देखने को मिलती है। सेकंड कह रहा है इंट्रोडक्शन ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, तो दोस्तों ये वाली स्टेटमेंट हो जाएगी गलत, क्योंकि हम क्या है कि लोकसभा और राज्यसभा में किसी के पास भी क्या है कि बिल को एक तरीके से इनिशिएशन कर सकते हैं अमेंडमेंट के लिए। सेकंड कह रहा है creation of all India service, तो दोस्तों ये भी गलत है, क्योंकि ये सारी की सारी क्या है कि राज्यसभा के पास में। तो जो हमारा आंसर होगा वो होगा वन ओनली, यानी कि पहला आंसर यानी कि हमारा जो ठीक हो जाएगा। सो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि हमने टोटल सेट वन से लेकर के सेट ट्वेंटी तक कर लिया, यानी कि हमने क्या है कि 200 सौ को करा है। और ये जो 200 MCQ थे हमारे, ये थे पॉलिटी के। तो यहाँ पर क्या है कि आप ऐसे समझो, हमने पर हेड यानी कि हर एक क्वेश्चन के अंदर में अगर 200 दो क्वेश्चन होंगे, दूसरी तरफ क्या है कि चार स्टेटमेंट होगी, तो हमने यानी कि 400 स्टेटमेंट को पढ़ा है। और अगर चार स्टेटमेंट की बात करें तो यहाँ पर हमने 800 स्टेटमेंट को पढ़ा है। तो दोस्तों इस हिसाब से क्या है कि हम सपोज मान के चल रहे हैं कि हमने दो स्टेटमेंट को पढ़ा है हर एक क्वेश्चन के अंदर में, तो हमने क्या है कि पॉलिटी की कम से कम 400 स्टेटमेंट को बहुत अच्छे से पढ़ा है। अगर यहाँ पर क्या है कि हम इसी तरीके से पढ़ते रहे और आने वाले टाइम पीरियड में 5000 प्लस MCQ MARATHON SERIES को कंप्लीट कर लेते हैं, तो यहाँ पर क्या है कि डेफिनेटली हमारा 200 में से कम से कम 150 प्लस नंबर आने के पूरी की पूरी संभावना है PRELIMS के अंदर में। सो दोस्तों अभी के लिए इतना, मिलते हैं कल सेट नंबर 21 में। तो जो हमारा अगली बार यानी कि सेट नंबर 21 स्टार्ट होगा वो हम ज्योग्राफी से स्टार्ट करेंगे। सो दोस्तों अभी आगे की जो जर्नी है थोड़ी सी कठिन होने वाली है, तो बी प्रिपेयर बी रेडी। सो अभी के लिए इतना, थैंक यू गाइज।